कॉन्फ्रेंस के दौरान rahul gandhi की जुबान जो है वो भी फिसल गई।
Press Conference में राहुल ने कह दिया कि दुर्भाग्य से मैं संसद का सदस्य हूं और मुझे उम्मीद है कि मुझे संसद में बोलने दिया जाएगा।
इसके बाद उनके साथ में बैठे जयराम रमेश ने उन्हें बीच में टोका। इसके बाद राहुल ने अपनी बात को ठीक करने की कोशिश भी की।
Unfortunately, I'm a member of Parliament and I'm hopeful that I will be allowed to speak in Parliament. So I would like to first place, uh, place my statement on the floor of the House, and then after that I'll be happy to have whatever discussion you want. Yeah,
तो rahul gandhi को आपने सुना। ज्यादा बातचीत के लिए हमारे सहयोगी रंजीता झा इस वक्त लाइव हमारे साथ जुड़ चुके हैं। रंजीता, क्योंकि लगातार rahul gandhi के बयान को लेकर सियासत गर्म है और ऐसे में rahul gandhi कह रहे हैं कि संसद में बोलने का मौका दिया जाएगा तो मैं अपनी बात रखूंगा, और ऐसे में हफ्ते का यह आखिरी दिन है, क्या लगता है कि आज rahul gandhi संसद में अपनी बात रख पाएंगे, उनको मौका मिल पाएगा?
बिल्कुल, देखिए rahul gandhi ने कल जब संसद वो पहुंचे तो उन्होंने स्पीकर से मुलाकात की और ये कहा कि जिस तरह के आरोप संसद के अंदर उनके ऊपर लग रहे हैं, सांसद लगा रहे हैं, बीजेपी के मंत्री लगातार Press Conference कर रहे हैं, तो इसका जवाब वो संसद में देना चाहते हैं और उन्हें बोलने का समय दिया जाए। लेकिन जैसे पिछले चार दिन से संसद का सत्र चल रहा है, गतिरोध जो है वो बराबर बना हुआ है। सत्ता पक्ष और विपक्ष आपस में अलग अलग मुद्दों को लेकर लड़ रही है। सत्ता पक्ष का कहना है कि rahul gandhi ने जो कहा उसको लेकर माफी मांगनी होगी, वहीं विपक्ष कह रही है कि अडानी मुद्दे से ध्यान भटकाने के लिए ये लोग rahul gandhi को टारगेट कर रहे हैं। समय मांगा है rahul gandhi ने, अब देखना होगा कि आज आखिरी दिन, क्योंकि इस सप्ताह का आखिरी दिन है, क्या आज समय rahul gandhi को मिलता है और अगर मिलता है तो rahul gandhi अपनी बात को जस्टिफाई करेंगे, अपनी बात के लिए माफी मांगेंगे, या फिर rahul gandhi की क्या रणनीति रहेगी संसद में बोलने के लिए, क्योंकि समय मांगा गया है और जिस तरह से कांग्रेस लगातार इस मामले को कहीं ना कहीं बयानों के जरिए बढ़ा रही है। कांग्रेस कह रही है कि माफी अगर मांगने की जरूरत है तो सिर्फ rahul gandhi क्यों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी माफी मांगनी होगी, क्योंकि कई दफा उन्होंने भी विदेश में जाकर जब वो प्रधानमंत्री नहीं थे तब देश के बारे में कई बयानें दी हैं, जिसको कांग्रेस ने सोशल मीडिया पर भी जारी किया है। और कांग्रेस का कहना है कि इस पर पहले आ, कहीं ना कहीं जांच करने की जरूरत है और कांग्रेस पार्टी इसको लेकर अपना स्टैंड क्लियर कर चुकी है।
जी
लेकिन rahul gandhi क्या करेंगे, आज सबकी नजर संसद की उस कार्रवाई पर रहेगी जब राहुल गांधी संसद में।
बिल्कुल बिल्कुल, क्या कहने वाले हैं सदन में, इस पर नजर रहने वाली है। बहुत बहुत शुक्रिया रंजीता, आप नजरें बनाए रखिएगा, आगे भी हम आपसे अपडेट लेंगे। फिलहाल के लिए बहुत शुक्रिया।